बच्चों, जब हम रात के समय खुले आसमान में देखते हैं तो हमें चाँद और ये टिमटिमाते तारे बहुत ही ज़्यादा आकर्षित करते हैं। चाँद में बहुत ज़्यादा रोशनी होती है, इसलिए वो आकर्षण का केंद्र है। लेकिन ये टिमटिमाते तारे, ये भी हमें आकर्षित करते हैं। अगर इन तारों को हम देखें तो कुछ तारे हमें टिमटिमाते हुए नजर आते हैं, पर इनमें से कुछ तारे ऐसे भी होंगे जो हमें टिमटिमाते नजर नहीं आते। एक्चुअली वो तारे होते ही नहीं हैं। जो टिमटिमाते नहीं हैं वो खगोलीय पिंड होते हैं, जिसे हम ग्रह कहते हैं। और ये ग्रह ऐसे पिंड होते हैं जिनमें स्वयं का प्रकाश नहीं होता, बल्कि वे किसी अन्य पिंड के प्रकाश को परावर्तित करते हैं और उसकी रोशनी हमारे आंखों तक पहुंचती है। ऐसा ही चांद भी है। चांद में भी स्वयं की रोशनी नहीं होती, वो भी किसी अन्य पिंड के, किसी दूसरे तारे के प्रकाश को रिफ्लेक्ट करते हैं जो हमारी आंखों तक पहुंचता है। लेकिन अगर तारों की बात करें तो ये स्वयं प्रकाशित होते हैं, सेल्फ ल्यूमिनस होते हैं, इनमें स्वयं की रोशनी होती है, फिर भी ये हमें टिमटिमाते नजर आते हैं। एक्चुअली ये तारे हमसे बहुत दूर हैं और इसीलिए जब इनमें से आने वाला प्रकाश हमारे वायुमंडल की विभिन्न परतों से होकर हमारी आंखों में पहुंचता है तो वो हमें टिमटिमाते नजर आते हैं। अगर हम तारों को ध्यान से देखें तो ये तारे विभिन्न समूहों में भी रहते हैं और इन समूह की विशेष आकृति होती है, जैसे कोई घरेलू वस्तु यानी चम्मच या फिर पशुओं की आकृति की भी होती है। और ऐसे तारों के समूह को हम तारामंडल कहते हैं, यानी कि कॉन्स्टेलेशन। और ऐसे ही यदि हम आकाश में देखें तो ढेर सारे तारों का समूह हमको देखने को मिलता है। यदि हम ब्रह्मांड से देखें तो ऐसे ही तारों की नदी हमको नजर आती है और यूं कहें कि दूध की बहती हुई गंगा नजर आती है। और इसे हम अपनी गैलेक्सी यानी कि आकाश गंगा, मिल्की वे के नाम से जानते हैं। और ऐसे ही बहुत सारी गैलेक्सी मिलके इस ब्रह्मांड का निर्माण हुआ है। हमारी गैलेक्सी यानी कि मिल्की वे, आकाश गंगा, इसमें एक और तारा है जिसे हम दिन में भी देखते हैं। अब आप सोचेंगे दिन में हमको कौन सा तारा नजर आता है? तो सूर्य। सूर्य भी एक तारा ही है जिसकी रोशनी हम तक पहुंचती है और इस तारे को हम सूर्य के नाम से जानते हैं। इसीलिए जब मैं इसे तारा कह दूं तो आप कंफ्यूज हो जाते हैं कि तारे तो हम रात में ही देखते हैं, पर एक्चुअली सूर्य भी एक सेल्फ ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट है जिसमें स्वयं का प्रकाश होता है। और ये ग्रह और ये चांद, ये दोनों ही इस सूर्य के प्रकाश से ही चमकते हैं और हमें आसमान में चमकते हुए दिखाई देते हैं। अब इस सूर्य के चारों ओर कुछ खगोलीय पिंड और हैं जो इसके चारों तरफ घूमते रहते हैं।
इन्हें हम ग्रहों के नाम से जानते हैं और इनमें से ही एक ग्रह है पृथ्वी, जिस पे हम रहते हैं। तो चलिए बच्चों, इस ब्रह्मांड में हम जहाँ रहते हैं, यानी कि सौर परिवार, इसकी सैर करते हैं।
आप सभी ने रात में चाँद तारों को देखा होगा और सबके मन में अलग-अलग ख्याल भी आए होंगे। शायद ये भी सोचा होगा कि अंतरिक्ष में और क्या-क्या है। इसी सोच ने जन्म दिया हमारी सबसे पुरानी विज्ञान की शाखा खगोल विज्ञान को, जिसमें हम ब्रह्मांड के बारे में जानते समझते हैं। आइए हम इसकी शुरुआत करें अपने ही सौर परिवार से, जिसमें हम रहते हैं।
ग्रीष्म ऋतु की रातों में आकाश में एक दूधिया पट्टी दिखाई देती है। इसे आकाश गंगा कहते हैं। हमारी आकाश गंगा से दूर अंतरिक्ष में ऐसी कई आकाश गंगाएँ फैली हैं। हमारा सौर मंडल इस आकाश गंगा के एक छोर पर स्थित है। आकाश गंगा में ऐसे असंख्य तारे हैं, इनमें से एक तारा सूर्य है। सूर्य सौर परिवार का मुखिया है। सौर परिवार में आठ ग्रह और उनके उपग्रह एवं अन्य आकाशीय पिंड हैं। ये ग्रह और उपग्रह सूर्य की परिक्रमा करते हुए उससे प्रकाश और ऊष्मा प्राप्त करते हैं। सभी ग्रह सूर्य की आकर्षण शक्ति से बंधे हुए हैं और अपनी अपनी कक्षाओं में सूर्य की परिक्रमा करते हैं। ये कभी आपस में नहीं टकराते। इन ग्रहों का नाम बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, शनि, यूरेनस और नेपच्यून है। बुध, यह सूर्य के सबसे पास है और हमारे चंद्रमा से कुछ ही बड़ा है। इसका कोई उपग्रह नहीं है। कभी-कभी यह सुबह और शाम क्षितिज पर दिखाई देता है। सूर्य की परिक्रमा करने में इसे पृथ्वी के दिनों के अनुसार अठासी दिन लगते हैं। शुक्र, यह सबसे अधिक चमकदार ग्रह है। इसे शाम का तारा या भोर का तारा भी कहते हैं। यह आकार में लगभग पृथ्वी के बराबर है। इसका कोई उपग्रह नहीं है। सूर्य की परिक्रमा करने में इसे 225 दिन लग जाते हैं। पृथ्वी, इस पर जीवन पाया जाता है, इसलिए इसे जीवित ग्रह भी कहते हैं। इसका एक उपग्रह है चंद्रमा। सूर्य की परिक्रमा करने में पृथ्वी को तीन सौ पैंसठ दिन और छह घंटे लगते हैं।
मंगल, यह लाल रंग का ग्रह है। इसके दो उपग्रह हैं। सूर्य की परिक्रमा करने में इसे छह सौ सतासी दिन लग जाते हैं। बृहस्पति, आकार में यह सबसे बड़ा ग्रह है। इसके तिरसठ उपग्रह हैं। सूर्य की परिक्रमा करने में इसे लगभग बारह वर्ष लग जाते हैं। शनि, यह सौरमंडल का दूसरा सबसे बड़ा ग्रह है। इसके बासठ उपग्रह हैं। इसके आसपास प्रकाश वलय यानी गैसीय छल्ला होने से सबसे सुंदर दिखाई पड़ता है। सूर्य की परिक्रमा करने में इसे उनतीस वर्ष छह महीने लग जाते हैं। यूरेनस यूरेनस को हम अरुण भी कहते हैं। यह शनि से कुछ बड़ा है। इसके 27 उपग्रह हैं। सूर्य की परिक्रमा करने में इसे चौरासी वर्ष लग जाते हैं। नेपच्यून, यह यूरेनस से छोटा ग्रह है। नेपच्यून को हम वरुण भी कहते हैं। इसके तेरह उपग्रह हैं। सूर्य की परिक्रमा करने में इसे लगभग एक सौ पैंसठ वर्ष लग जाते हैं। हमारी पृथ्वी अपने अक्ष पर घूमते हुए सूर्य की परिक्रमा करती है। इसका अक्ष तेईस दशमलव पाँच अंश झुका है, जो कि पृथ्वी के दोनों ध्रुवों को मिलाने वाली एक काल्पनिक रेखा है। सभी ग्रह अपने अपने अक्ष पर घूमते हुए सूर्य की परिक्रमा करते हैं। चंद्रमा हमारी पृथ्वी का उपग्रह है, जो पृथ्वी की परिक्रमा करता है। चंद्रमा पृथ्वी से आकार में एक चौथाई है। इस पर न जल है, न वायु। पृथ्वी पर वायुमंडल, जलमंडल, स्थलमंडल और जैवमंडल पाए जाते हैं। इस कारण पृथ्वी पर जीवन और वनस्पति का विकास हुआ है। इसलिए पृथ्वी को एक जीवित ग्रह भी कहते हैं।
तो बच्चों, अभी आपने हमारे सौर्य परिवार को जाना। इस सौर्य परिवार में पहले नौ ग्रह हुआ करते थे, पर 24 अगस्त 2006 को इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉमिकल यूनियन की मीटिंग हुई और उस बैठक में ग्रहों की एक नई परिभाषा दी गई और इस नई परिभाषा के अनुसार प्लूटो अब ग्रह से हटा दिया गया है और इस प्रकार अब हमारे सौरमंडल में नौ के बदले केवल आठ ही ग्रह हैं। बरसों से ही मनुष्य की जिज्ञासा इस ब्रह्मांड को जानने के लिए बनी रही है। ये दिन और रात का होना, ऋतुओं का परिवर्तन, सूर्य और चंद्र ग्रहण होना, ये प्राकृतिक घटनाएँ मनुष्य को अपनी ओर आकर्षित करती रही हैं और इसीलिए अलग-अलग खगोलीय वैज्ञानिकों ने अलग-अलग थ्योरीज दिए हैं। यदि हम सुबह समुद्र के किनारे बैठे हों और खुले आसमान की ओर देख रहे हों, तब हमें ऐसा लगता है कि सूरज उदय हो रहा है और हमारे देखते ही देखते ये सूरज धीरे-धीरे हमारे सिर के ऊपर आ जाता है और शाम होते ही ये सूर्य अस्त भी हो जाता है। तो देखने में ऐसा लगता है कि सूरज पृथ्वी के चक्कर लगा रहा है, क्योंकि ये सुबह से शाम तक अपनी स्थिति को बदल चुका होता है। और इसीलिए ही यूनान के एक खगोलीय वैज्ञानिक टॉलमी ने अपनी बुक अल्माजेस्ट में लिखा था कि पृथ्वी केंद्र है और सारे खगोलीय पिंड इस पृथ्वी के चक्कर लगा रहे हैं। टॉलमी ने जियोसेंट्रिक थ्योरी की कल्पना की थी, यानी कि भूकेंद्रीय सिद्धांत दिया था और उनके अनुसार पृथ्वी के चारों ओर सारे खगोलीय पिंड चक्कर लगा रहे हैं, चाहे वो सूर्य हो चाहे वो चाँद। चाँद भी हमें ऐसे ही नजर आता है, चाँद भी अपनी स्थिति को परिवर्तित करते हुए हमें नजर आता है पृथ्वी से। तो टॉलमी के अनुसार पृथ्वी स्थिर है और सारे खगोलीय पिंड पृथ्वी के चारों ओर चक्कर काट रहे हैं और पृथ्वी के चारों ओर चक्कर काट रहे हैं, इसका मतलब पृथ्वी में कुछ ना कुछ तो ऐसा है जो बाकी खगोलीय पिंडों को बांध कर रखा है। और उनके अनुसार पृथ्वी में एक आकर्षण शक्ति थी जिसके कारण सूरज और चंद्रमा और अन्य तारे उनके चारों ओर चक्कर काट रहे थे। लेकिन 1543 में पोलैंड के खगोलीय वैज्ञानिक निकोलस कॉपरनिकस ने हेलीसेंट्रिक थ्योरी दी, यानी कि सूर्य केंद्रीय सिद्धांत दिया और उनके अनुसार पृथ्वी सूर्य के चारों ओर चक्कर लगा रही है। मतलब उनके अनुसार सूर्य स्थिर है और सारे खगोलीय पिंड यानी कि ग्रह इस सूर्य के चारों ओर चक्कर लगा रहे हैं। और आगे चल के इटली के खगोलीय वैज्ञानिक गैलीलियो ने भी कॉपरनिकस की थ्योरी को सपोर्ट किया और इसके अनुसार अब सूर्य स्थिर है और बाकी सारे ग्रह और खगोलीय पिंड सूर्य के चारों ओर चक्कर लगा रहे थे।
अब सूर्य स्थिर है और बाकी सारे ग्रह उसके चारों ओर चक्कर लगा रहे हैं। इसका मतलब अब सूर्य में आकर्षण शक्ति है जिसके कारण वो सभी ग्रहों को, खगोलीय पिंडों को अपने से बांध के रखी है और ये सारे उसके चक्कर लगाने के लिए बाधित हैं। इसके बाद इंग्लैंड के एक वैज्ञानिक, जिन्हें हम फादर ऑफ फिजिक्स यानी भौतिकी के जनक के नाम से जानते हैं, सर आइजैक न्यूटन, ये एक सेब के पेड़ के नीचे बैठे थे और अचानक एक सेब पेड़ से टूटकर उनके सिर पर आ गिरा और इस टूटते हुए सेब ने सर आइजैक न्यूटन के दिमाग में क्वेश्चन डाला कि यह सेब टूटकर नीचे ही क्यों आया, ये सेब टूटकर ऊपर क्यों नहीं गया। और उसके बाद सर आइजैक न्यूटन ने ढेर सारे प्रयोग किए और उन प्रयोगों के बाद ये निष्कर्ष निकाला कि पृथ्वी में आकर्षण क्षमता है, वो किसी भी वस्तु को अपनी ओर आकर्षित करती है और इस आकर्षण बल का नाम ही उन्होंने गुरुत्वाकर्षण बल दिया। और इस प्रकार हम देखें कि कभी थ्योरी में हमने ये देखा कि पृथ्वी के चारों ओर सारे खगोलीय पिंड घूम रहे हैं, कभी हमने देखा सूर्य के चारों ओर सारे खगोलीय पिंड घूम रहे हैं। तो हमने ये निष्कर्ष निकाला था कि सूर्य की आकर्षण शक्ति है, सूर्य में आकर्षण बल है। पर बाद में न्यूटन के प्रयोगों से हमने जाना कि यह आकर्षण बल तो पृथ्वी में भी है। और विभिन्न प्रयोगों के बाद न्यूटन ने यह निष्कर्ष निकाला कि यह गुरुत्वाकर्षण बल ब्रह्मांड के किसी भी दो पिंडों के लिए लागू होता है और उनके अनुसार सभी पिंडों के बीच में यह गुरुत्वाकर्षण बल कार्य करता है। सौरमंडल में ये ग्रह सूर्य के चारों ओर किस प्रकार चक्कर लगाते हैं, इसको वैज्ञानिक केपलर ने बताया और केपलर ने ग्रहों की गति के लिए नियम दिए, जिसे हम Kepler's law of planetary motion कहते हैं, यानी कि केपलर का ग्रहों की गति के लिए नियम। इनके अनुसार ग्रहों की गति के लिए तीन नियम हैं। बच्चों, ये सूर्य है और ये हमारी पृथ्वी। हम जानते हैं कि सभी ग्रह सूर्य के चारों ओर परिक्रमा करते हैं। हमारी पृथ्वी भी सूर्य के चारों ओर परिक्रमा करती है और ये ऐसे दीर्घाकार पथ पर गति करती है, जिसमें सूर्य इस दीर्घाकार पथ के एक फोकस पर होता है। ऐसे ही हमारे सौरमंडल में आठ ग्रह हैं और आठों ग्रह इस सूर्य के चारों ओर ऐसे ही दीर्घवृत्ताकार पथ पर ही गति करते हैं, जिसमें से सूर्य उनके एक फोकस पर स्थित होता है। और ये सारे दीर्घाकार पथ एक ही तल पर नहीं होते, इनका तल अलग-अलग होता है।
इन पथ के आकार भी अलग-अलग होते हैं। जैसे कि सूर्य का सबसे नज़दीक ग्रह बुध है तो इसका दीर्घाकार पथ छोटा होता है और सबसे दूर का ग्रह नेपच्यून है तो इसके दीर्घाकार पथ का आकार अधिक होता है। और यही केपलर का ग्रहों की गति के लिए पहला नियम है कि सूर्य के चारों ओर सभी ग्रह दीर्घाकार पथ पर गति करते हैं, जिसमें सूर्य उनके एक फोकस पर स्थित होता है। और इसीलिए केपलर के ग्रहों की गति के पहले नियम को हम कक्षा का नियम कहते हैं, लॉ ऑफ ऑर्बिट। बच्चों, ये सूर्य है और ये पृथ्वी। पृथ्वी सूर्य के चारों ओर दीर्घाकार पथ पर गति कर रही है और इसीलिए कभी पृथ्वी सूर्य के पास होती है और कभी पृथ्वी सूर्य से दूर होती है। इसी प्रकार सारे ग्रह भी गति करते हुए कभी सूर्य के पास होते हैं, कभी सूर्य से दूर चले जाते हैं। मान लीजिए पृथ्वी इस बिंदु पर है, इसे हम ए से दर्शा रहे हैं और कुछ समय अंतराल बाद पृथ्वी इस बी बिंदु पर पहुंच गई। अब हम इसके दूर पथ की बात करते हैं। मान लीजिए पृथ्वी इस सी बिंदु पर है और उतने ही समय अंतराल बाद पृथ्वी इस डी बिंदु पर आ गई। हम यहाँ देख सकते हैं कि हमने समय अंतराल समान लिया था, लेकिन जब पृथ्वी सूर्य के पास थी तो इसने ज़्यादा दूरी तय की, इसका रेखीय विस्थापन अधिक था। जब हम देख रहे हैं कि ये दूर थी तो इसका रेखीय विस्थापन कम था, मतलब ए बी सी डी की तुलना में अधिक है। अब हम देखते हैं कि ए बी सूर्य के साथ कितना क्षेत्रफल बनाती है। इन दोनों ही बिंदुओं को हम यदि एस से जोड़ते हैं, सूर्य से जोड़ते हैं, तो एक त्रिभुज का निर्माण होता है। एक क्षेत्रफल पृथ्वी इस सूर्य के सापेक्ष कवर कर रही है। वैसे यहाँ हम देखें सी और डी को यदि हम सूरज के साथ जोड़ते हैं तो ये भी एक त्रिभुज का निर्माण कर रहे हैं और यहाँ भी हम देखें तो पृथ्वी सूर्य के सापेक्ष एक क्षेत्रफल कवर कर रही है। बच्चों, ये दोनों ही क्षेत्रफल समान होते हैं, यानी area of triangle S A B is equal to area of triangle S C D. और इस प्रकार हम देखें कि समान समय अंतराल में भले ही इनके रेखीय विस्थापन अलग-अलग हैं, लेकिन इसके द्वारा कवर किया गया क्षेत्रफल समान होता है। या दूसरे शब्दों में हम यूँ कह सकते हैं कि इसका क्षेत्रीय वेग समान होता है। और यही ग्रहों की गति के लिए केपलर का दूसरा नियम है, जिसके अनुसार सूर्य के चारों ओर गति करते हुए किसी भी ग्रह का क्षेत्रीय चाल एक समान होता है और इसे हम लॉ ऑफ एरिया या क्षेत्रफल का नियम कहते हैं। बच्चों, सूर्य के चारों ओर किसी भी ग्रह की गति हम देखें तो ये दीर्घाकार वृत्त के रूप में है। अब यहाँ पर सूरज से इस ग्रह की दूरी अलग-अलग होगी, कभी ये पास है और कभी ये दूर है। इस प्रकार हम देखें तो ग्रहों की दूरी सूर्य से अलग-अलग होगी। मान लीजिए इसकी औसत दूरी हम आर लेते हैं और इस ग्रह को सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाने में जितना समय लगता है उसे हम परिक्रमण काल, परिभ्रमण काल और टाइम पीरियड के नाम से जानते हैं। मान लीजिए टाइम पीरियड टी है, तो केपलर के ग्रहों की गति के तीसरे नियम के अनुसार सूर्य के चारों ओर गति करते हुए किसी भी ग्रह का परिक्रमण काल का वर्ग उसकी औसत त्रिज्या के घन के समानुपाती होता है और इसलिए ही केपलर की ग्रहों की गति के तीसरे नियम को हम लॉ ऑफ टाइम पीरियड यानी कि परिभ्रमण काल का नियम भी कहते हैं, जिसके अनुसार T square is directly proportional to R cube. और जब समानुपातिक चिन्ह हटाते हैं, हम बराबर का चिन्ह लगाते हैं तो एक नियतांक लिखते हैं। यहाँ पर हम नियतांक को के से प्रदर्शित करते हैं वैज्ञानिक केपलर के नाम के आधार पर, और इसलिए T square is equal to K R cube, यानी कि परिभ्रमण काल का वर्ग बराबर के इंटू औसत दूरी का घन। तो बच्चों, अभी हमने केपलर के ग्रहों की गति के तीनों नियमों को जाना। तो चलिए इसी आधार पर कुछ आंकिक प्रश्न बनाते हैं। सूर्य के परितः नेपच्यून की कक्षा की औसत त्रिज्या पृथ्वी की कक्षा की औसत त्रिज्या की 30 गुनी है। नेपच्यून की परिभ्रमण काल की गणना कीजिए। इस प्रश्न में दोनों की कक्षा को गणना की दृष्टि से वृत्तीय माना जाएगा, इसलिए इस प्रश्न के हल में हम लिख सकते हैं, दिया गया है आर एन यानी कि नेपच्यून की कक्षा की औसत त्रिज्या और आर ई यानी कि अर्थ पृथ्वी की कक्षा की औसत त्रिज्या का अनुपात 30 है। हम जानते हैं कि पृथ्वी को सूर्य के चारों ओर एक चक्कर लगाने में एक वर्ष लगते हैं, यानी कि पृथ्वी का परिक्रमण काल एक साल का है, इसलिए हम टी ई बराबर एक वर्ष लिख सकते हैं। और केपलर के नियम से टी स्क्वायर समानुपाती होता है आर क्यूब के, इसलिए हम लिख सकते हैं टी एन का स्क्वायर अपॉन टी ई का square equal to R N का क्यूब अपॉन आर ई का क्यूब, और यहाँ से टी एन का स्क्वायर बराबर हो जाएगा टी ई का स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर R N upon R E का होल क्यूब। और यहाँ पर हम मान लिख देंगे तो होगा टी एन का square equal to one square bracket के अंदर R N upon R E का मान 30 है, क्योंकि ये अनुपात तो दिया गया है कि पृथ्वी की कक्षा की औसत त्रिज्या से नेपच्यून की कक्षा की औसत त्रिज्या 30 गुनी है, इसलिए हम यहाँ पर 30 लिख देंगे। 30 का क्यूब करेंगे तो 27,000 मिलेगा और इस प्रकार टी एन स्क्वायर बराबर 27,000 होगा और टी एन बराबर रूट अंडर 27,000 यानी कि 30 रूट थर्टी और इसे यदि हम सॉल्व करते हैं तो 164.3 ईयर्स आएँगे। तो इस प्रकार नेपच्यून को सूर्य के परितः एक चक्कर लगाने में यानी कि उसका परिक्रमण काल 164.3 ईयर्स का होता है। प्रश्न, किसी ग्रह की उपसौर स्थिति ए में सूर्य से दूरी R1 तथा चाल V1 है। अपसौर स्थिति बी में सूर्य से दूरी R2 तथा चाल V2 है। इन राशियों में संबंध स्थापित कीजिए। क्या ग्रह को CAD तथा DBC पथ तय करने में समान समय लगेगा? सबसे पहले इसे हम चित्र अनुसार समझते हैं। यहाँ पर हम दो स्थिति देख रहे हैं। एक सूरज के निकट वाली स्थिति जिसे हम ए से दर्शा रहे हैं, इसे उपसौर स्थिति कहते हैं। सूरज से दूर वाली स्थिति, इसे हम अपसौर कहते हैं, इसे हम बी से दर्शा रहे हैं। यहाँ पर सूरज से दूरी उपसौर स्थिति की R1 है और अपसौर स्थिति की R2 है। तो इस प्रकार हमने चित्र अनुसार दर्शा लिया। अब यहाँ पर हम दो बिंदु देख रहे हैं C और D। अब बिंदु C और D को हम सूर्य से एक काल्पनिक रेखा से जोड़ देते हैं और इस प्रकार का चित्र हमें प्राप्त हुआ है। अब यहाँ देखें तो A पर कोणीय संवेग का परिमाण L1 बराबर होगा m v1 r1, जहाँ m ग्रह का द्रव्यमान है, और B पर कोणीय संवेग का परिमाण ये होगा L2 बराबर m v2 r2। ग्रह पर कोई बाह्य बल आघूर्ण आरोपित नहीं होता, तब कोणीय संवेग संरक्षित रहता है। यह कोणीय संवेग संरक्षण का नियम है, इसीलिए हम लिख सकते हैं L1 बराबर L2, यानी दोनों स्थितियों के कोणीय संवेग समान होंगे, और इसलिए हम लिख सकते हैं m v1 r1 बराबर m v2 r2, और यहाँ से हमें मिलेगा v1 r1 equal to v2 r2 और v1 upon v2 equal to r2 upon r1। अब इस चित्र अनुसार हम देखें तो R2 का मान R1 से अधिक है और इस समीकरण में हम देखें यदि राइट हैंड साइड में न्यूमरेटर का मान डिनोमिनेटर की तुलना में अधिक होगा तो लेफ्ट हैंड साइड में भी न्यूमरेटर का मान डिनोमिनेटर की तुलना में अधिक होगा और इसलिए हम लिख सकते हैं V1 is greater than V2।
बिंदु सी और डी के बीच जो पथ है सी ए डी द्वारा बनाया गया क्षेत्रफल यदि हम देखें तो ये होगा एस सी ए डी तथा पथ डी बी सी द्वारा बनाए गए क्षेत्रफल को हम देखें तो ये होगा एस डी बी सी। और इस चित्र अनुसार ये स्पष्ट है कि एस सी ए डी का क्षेत्रफल एस डी बी सी के क्षेत्रफल से कम होगा। इसीलिए हम कह सकते हैं पथ डी बी सी को तय करने में लगा समय पथ सी ए डी में लगे समय के सापेक्ष अधिक होगा। ग्रहों की गति से संबंधित केपलर के नियमों के निष्कर्ष के पश्चात इंग्लैंड के वैज्ञानिक सर आइजैक न्यूटन ने एक बुक लिखी जिसका नाम था the mathematical principle of natural philosophy in brief Principia. और इस बुक में उन्होंने ब्रह्मांड में किन्हीं भी दो पिंडों के बीच में लगने वाले आकर्षण बल के लिए सूत्र दिया। मान लीजिए हम ब्रह्मांड में कोई दो पिंड लेते हैं, पहला पिंड जिसका द्रव्यमान m1 है और दूसरा पिंड जिसका द्रव्यमान m2 है। मान लीजिए इस दोनों पिंडों के बीच की दूरी r है, तो ये दोनों ही पिंड एक दूसरे को आकर्षित कर रहे होंगे और यूं कहें कि पहला पिंड दूसरे पिंड में जितना आकर्षण बल डाल रहा होगा, दूसरा पिंड भी पहले पिंड पर उतना ही आकर्षण बल डालता है। अब ये जो आकर्षण बल है ये दो तथ्यों पर निर्भर करता है। पहला तो इन पिंडों के द्रव्यमान पर और दूसरा इन पिंडों के बीच की दूरी पर। मान लीजिए इन दोनों पिंडों के द्रव्यमान m1 और m2 है, तो न्यूटन के अनुसार इन दोनों पिंडों के बीच में लगने वाला आकर्षण बल इन दोनों पिंडों के द्रव्यमान के गुणनफल के समानुपाती होता है और साथ ही इन दोनों पिंडों के बीच की दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है। यानी कि हमको यहाँ से दो समीकरण प्राप्त होंगे और इन दोनों समीकरणों को यदि हम कंबाइन करें, एक साथ लिखें, तो हम लिखेंगे F समानुपाती है m1 into m two upon R square के। और जब हम समानुपाती का चिन्ह हटाते हैं तो एक नियतांक लगाते हैं। यहाँ पर इस समानुपातिक नियतांक को हम g से प्रदर्शित कर रहे हैं और ये सूत्र हो जाता है F equal to G M one into M two upon R square. और G ये जो समानुपातिक नियतांक है इसे हम यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट कहते हैं, यानी कि सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण का नियतांक।
और इसे सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण का नियतांक इसलिए कहा जाता है क्योंकि ये ब्रह्मांड में किन्हीं भी दो पिंडों के बीच लगने वाले आकर्षण बल के लिए नियत रहता है। हम कोई भी पिंड लें, उसकी आकृति, प्रकृति, उसके आकार इस पर निर्भर नहीं करता और ना ही इस बात पर निर्भर करता है कि दोनों पिंडों के बीच में माध्यम क्या है। अगर हम पृथ्वी में दो पिंडों के बीच की बात करें तो यहाँ तो माध्यम वायु होगा, या फिर यदि दो पिंड जल के अंदर होंगे तो माध्यम जल भी हो सकता है। लेकिन यदि हम ब्रह्मांड में किन्हीं दो पिंडों के बीच की बात करें तो सारे ब्रह्मांड में निर्वात है, यहाँ वायु भी नहीं है। इन पिंडों के लिए भी गुरुत्वाकर्षण का मान नियत ही रहेगा और इसीलिए इसे सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण नियतांक कहते हैं। और ये सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण नियतांक एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से भी बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इसकी परिभाषा लिखने को भी आती है, इसका मात्रक एवं विमीय सूत्र भी आपको एग्जाम में देखने को मिलेगा। इवन आप किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की बात करते हैं, जैसे कि आप मेडिकल या इंजीनियरिंग की तैयारी कर रहे हैं, तो उसमें भी इस सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण नियतांक का मात्रक या विमीय सूत्र पूछा जाता है। तो सबसे पहले हम इस यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट की परिभाषा देखते हैं। सूत्र अनुसार हमने देखा F equal to G M one M two upon R square. यदि दोनों ही पिंडों के द्रव्यमान समान हो और इकाई हो तो हम लिख सकते हैं एम वन बराबर एम टू बराबर वन। और मान लीजिए दोनों पिंड एक दूसरे पर से इकाई दूरी पर स्थित हो तो हम आर बराबर भी वन लिखेंगे। इस कंडीशन में ये सारे मान वन होने पर F बराबर G हो जाएगा, यानी कि जो न्यूटन का यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट है वो आकर्षण बल के बराबर होगा। किस स्थिति में? जब दोनों ही पिंड इकाई द्रव्यमान के हैं और एक दू-, दूसरे से इकाई दूरी पर स्थित हो। तो इस प्रकार जब न्यूटन के सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण नियम की परिभाषा लिखनी हो तो हम इस प्रकार लिख सकते हैं कि न्यूटन का सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण नियतांक उस आकर्षण बल के बराबर होता है जो दो इकाई द्रव्यमान के पिंडों पर इकाई दूरी पर स्थित होने से एक दूसरे पर आरोपित करते हों। तो इस प्रकार बच्चों आप फॉर्मूले से ही किसी भी क्वांटिटी की परिभाषा भी लिख सकते हैं। यदि हम इस सूत्र में g का मान निकालना चाहें तो g बराबर होगा F R square upon M one into M two. यहाँ पर हमने त्रियक गुणन किया है और g का मान निकाला है। अब इसका एसआई मात्रक देखते हैं हम। एसआई मात्रक में बल का मात्रक होता है न्यूटन और आर यानी दूरी का मात्रक होगा मीटर।
तो यहाँ लिखेंगे मीटर स्क्वायर, जबकि द्रव्यमान का मात्रक होता है केजी, तो यहाँ पर हो जाएगा केजी स्क्वायर। तो जी का एसआई मात्रक होगा newton metre square upon KG square. जबकि सीजीएस मात्रक देखें तो बल का सीजीएस मात्रक होता है डाइन, दूरी का सेंटीमीटर और द्रव्यमान का ग्राम होता है। तो सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण नियतांक का सीजीएस मात्रक होगा dyne centimetre square upon gram square. और जैसा कि मैंने पहले ही बताया कि ये गुरुत्वाकर्षण नियतांक यूनिवर्सल है, सार्वत्रिक है, तो एक इसका निश्चित मान है और यह मान बच्चों आपको याद भी रखना है, क्योंकि इस टॉपिक से रिलेटेड न्यूमेरिकल क्वेश्चन भी आते हैं और उसमें जी का मान नहीं दिया जाता, आपको ये मान याद रखना पड़ता है। तो जी का मान होता है 6.67 point six seven into ten to the power minus eleven newton metre square upon K G square. अब इसका विमीय सूत्र देखते हैं। बल का विमीय सूत्र होता है M L T minus two, जबकि लंबाई के लिए हम एल लिखते हैं तो आर स्क्वायर के लिए हम एल स्क्वायर लिखेंगे। द्रव्यमान का विमीय सूत्र होता है एम, तो हम यहाँ एम इंटू एम लिखेंगे। अब इसको सिंप्लीफाई करते हैं। यहाँ हम देख रहे हैं न्यूमरेटर में एल है और एल स्क्वायर है, ये दोनों गुणा हो जाएंगे। इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो इन दोनों एल के पावर ऐड हो जाएंगे, तो हम यहाँ पर लिखेंगे M L power three T minus two, जबकि नीचे हम लिखेंगे एम स्क्वायर। अब इसको सरल करेंगे, ऊपर एम है नीचे एम स्क्वायर है, तो ये हो जाएगा m power one minus two यानी कि एम पावर माइनस वन, और इस प्रकार जी का विमीय सूत्र होगा m minus one L three T minus two. और जैसा कि बच्चों मैंने आपको बताया कि इस टॉपिक से रिलेटेड एग्जाम में न्यूमेरिकल क्वेश्चन भी आते हैं, तो चलो इस पर आधारित एक न्यूमेरिकल क्वेश्चन बनाते हैं।
प्रत्येक 100 केजी के दो पिंड पृथ्वी की सतह पर एक दूसरे से एक मीटर की दूरी पर स्थित हैं। उनके मध्य लगने वाले आकर्षण बल की गणना कीजिए। इस प्रश्न में दिया गया है दो पिंड दोनों ही समान द्रव्यमान के हैं, तो m1 बराबर m2 इक्वल टू सौ के जी लिखेंगे, d बराबर एक मीटर है और g का मान तो आपको याद रखना ही पड़ेगा। G equal to six point six seven into ten to the power minus eleven newton metre square प्रति के जी स्क्वायर। अब सूत्र अनुसार F equal to G M one M two upon R square होता है। इस सूत्र में पूरे मान को रखने पर हमें मिलेगा six point six seven into ten to the power minus eleven into hundred into hundred upon one square, और जब इसे सॉल्व करेंगे तो हमें मिलेगा six point six seven into ten to the power minus seven newton.